Best PC build under forty thousand rupees. अगर आपको जो है Video Editing के लिए या फिर गेमिंग के लिए PC build करना और आपका बजट है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़, प्रीमियर प्रो चलाना है या फिर आफ्टर इफेक्ट चलाना है या फिर फिल्मोरा के ऊपर आपको Video Editing करना है तो आप कर सकते हो। इसके साथ साथ कोडिंग, प्रोग्रामिंग, एनिमेशन वाले काम, फोटोशॉप के ऊपर काम या फिर कलर ग्रेडिंग के ऊपर अगर आप काम करना चाहते हो या फिर अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो गेमिंग भी कर पाओगे। और बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछते हैं कि भाई हमारा चालीस हज़ार रुपया मैक्स टू मैक्स बजट है, उसमें ऐसा PC build बना के दो कि जिसमें मेरा जो है जी टी ए फाइव ना एकदम हाई एफ पी एस में खेल सकूँ। तो बेशक आप इस PC build के साथ आप जो है गेमिंग भी कर सकते हैं प्लस Video Editing भी कर सकते हैं। तो फिर इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखो, क्योंकि इस वीडियो में हमने जो PC build आपको बताया है उसमें आपको जो है कौन सा चीज़ आपको लगाना है, उसमें क्या फ़ायदा मिलेगा, हर चीज़ मैं आपको मैं बताऊंगा। ताकि देखो आंख बंद करके PC build करने से मतलब नहीं होता। अगर आप PC build कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि मैं ये Processor लगा रहा हूँ तो क्यों लगा रहा हूँ, Motherboard ये वाला लगा रहा हूँ तो क्यों लगा रहा हूँ, या फिर आपका SSD या फिर जो भी Power Supply यूनिट कौन सा लगा रहा हूँ तो क्यों लगा रहा हूँ, उसमें क्या फ़ायदे हैं नुकसान है, तभी आपको पता चलेगा कि मुझे किस प्रोडक्ट के साथ जाना चाहिए। ऐसे नहीं कि भाई किसी ने कुछ भी बोल दिया और आप, आप जो है उसके झांसे में आके आपने PC build कर लिया, फिर बाद में आपको प्रॉब्लम आ जाए। तो आपको हर एक चीज़ पता होना चाहिए। सबसे पहले जान लेते हैं कि आपको Processor आपको कौन सा लेना है और क्यों लेना है। देखो इस PC build के लिए हमने जो Processor लिया है वो है Ryzen 5 5600G। इस Processor में आपको छः कोर बारह थ्रेड मिलते हैं। रेडियन ग्राफिक है जो कि सेवन कोर ये सपोर्ट करता है और ये इसमें जो ग्राफिक मेगाहर्ट्ज का जो फ्रीक्वेंसी है ना वो 1900 जो है मेगाहर्ट्ज पे ये ग्राफिक फ्रीक्वेंसी रन होता है, जबकि इससे ऊपर वाला 5700G Processor देखोगे तो वो आपका 2000 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पे रन होता है, यानी कि ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बहुत ही थोड़ा सा फ़र्क है। तो फ़ायदा आपका यही है कि 5600G लो, जो कि मैंने आपको बता दिया। अगर आपको 4K में Video Editing करना है, यानी कि आपका मेन प्रायोरिटी 4K में ही Video Editing करना है, तो Ryzen 5700G लो। या फिर अगर आपको 4K में Video Editing करना है और एक से दो लेयर के बीच में ही आपको Video Editing करना है तो बेशक आप जो है अपने पैसे बचा के 5600G के साथ जा सकते हो, आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगा। यानी कि आप कोई भी आप Processor लो, चाहे 5600G लो या फिर 5700G लो, इसमें जो भी कॉन्फ़िगरेशन सबका सब सेम रहेगा, यानी कि Motherboard भी सेम रहेगा, आपका रैम भी सेम रहेगा, Power Supply भी सेम रहेगा, यानी कि हर चीज़ सेम रहेगा। बस आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है Processor अगर आप चाहो तो आप चेंज कर सकते हो। लेकिन इस PC build में हम जो है 5600G के साथ PC build कर रहे हैं। इस Processor में अगर बेस क्लॉक की बात करें तो इसमें आप जो है 3.9 गीगाहर्ट्ज़ का जो है बेस क्लॉक आपको इसमें मिल जाएगा और मैक्स बूस्ट क्लॉक स्पीड आपको जो है 4.4 गीगाहर्ट्ज़ का जो है बूस्ट क्लॉक स्पीड आपको मिल जाएगा। और इसमें आपको जो है 3200 मेगाहर्ट्ज़ तक का रैम ये Processor सपोर्ट करता है। और ये Processor ना अपने आप को रन करने के लिए बहुत ही लो पावर ये लेता है, यानी कि सिर्फ 65 वाट में आपका ये Processor ये चल जाता है। इस Processor के साथ आपको जो है फ़ैन भी मिलेगा, यानी कि बॉक्स के अंदर ही आपको फ़ैन मिलेगा, अलग से आपको फ़ैन लेने का ज़रूरत नहीं है। अगर आप ओवरक्लॉकिंग नहीं करते हो ना तो बेशक आपका जो है स्टॉक जो इसमें फ़ैन आता है उससे आपका काम चल जाएगा। लेकिन अगर आपको इन फ्यूचर अगर ओवरक्लॉकिंग करना है तो फिर आपको अलग से आपको फ़ैन आपको लेना पड़ेगा, जो कि हमारे बजट सेगमेंट का PC build है तो भाई इसमें ओवरक्लॉकिंग जो है कौन ही करेगा। तो हमारे लिए बॉक्स के साथ ही जो कूलर फैन आता है ना वो हमारे लिए मोर देन इनफ है।
और इस Processor में आपको जो है तीन साल की वारंटी आपको मिलती है। अब जान लो कि आपको Motherboard आपको कौन सा लेना है। तो हमने इसमें जो Motherboard लिया है वो है GIGABYTE की तरफ से आने वाला B four fifty motherboard. Price की बात करोगे तो ये सात हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास में आपको आ जाएगा। आपको सेम यही वाला Motherboard आपको लेना है। इसका सभी का लिंक आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आप ऑनलाइन आप अमेज़न से आप मंगा सकते हो। अब जान लो कि क्यों आपको जो है GIGABYTE की तरफ से आने वाला इस बी फोर फिफ्टी Motherboard का आपको लेना चाहिए। देखो GIGABYTE की तरफ से आने वाले इस वाले Motherboard को लेने का हमारा फायदा यह है कि देखो इससे नीचे वाले Motherboard भी आते हैं जो कि आपको जो है आठ नौ सौ रुपये यानी कि हज़ार रुपये के सस्ते में आपको मिल जाएगा, लेकिन वो वाला Motherboard आपको नहीं लेना है। आपको हमेशा ऐसा PC build करना है जाकि इन फ्यूचर अगर आप अपग्रेड करना चाहो तो अपग्रेड कर सको। ऐसा ही नहीं कि भाई मुझे अपग्रेड करने के लिए पूरा का पूरा सिस्टम ही मुझे चेंज करना पड़ जाए, ठीक है। तो इसलिए हमने जो है बी फोर फिफ्टी Motherboard लिया है। और GIGABYTE की तरफ से आने वाला ये एक जो है ना सबसे सॉलिड यानी कि सुपर डुपर ये रफ एंड टफ ये Motherboard है। यानी कि आप इसको जो है दिन में अगर चौदह से बारह से पंद्रह घंटे भी चलाओगे ना तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। आपको जो इतना अच्छा Motherboard है, हम खुद जो है अपने ऑफिस में जो है इस तरह के Motherboard हमने यानी कि GIGABYTE का Motherboard हमने यूज़ किया ताकि हमको पता है कि भाई ये कितना अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के देता है। और ये वाले Motherboard ना डुअल चैनल पे जो है अच्छा काम करते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखोगे इसमें जो है चार रैम स्लॉट मिलते हैं, जबकि इससे सस्ते वाले Motherboard में आपको दो रैम स्लॉट मिलेगा। इसमें अगर आप चाहो तो इन फ्यूचर चार रैम स्लॉट लगा सकते हो। हालांकि अभी हम ये इसमें दो रैम स्लॉट लगा के चलाएंगे, लेकिन इन फ्यूचर आपके पास ऑप्शन है, चाहो तो इसमें आप जो है रैम आप बढ़ा सकते हो। इसके साथ ही ये वाला Motherboard ना आपका जो है फोर के का डिस्प्ले भी सपोर्ट करता है। इसके साथ ही GIGABYTE के इस Motherboard के साथ अगर आप चाहो तो जो है डुअल Monitor आप सेटअप आप कर सकते हो, यानी कि एक साथ आप जो है दो Monitor आप चला सकते हो। बहुत सारे लोग जो है Video Editing के लिए या फिर स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग के लिए उनको जो है मल्टी Monitor जो है सेटअप का ज़रूरत पड़ता है, तो उनको जो है इस Motherboard के साथ जाना चाहिए, जो कि इसमें एच डी एम आई पोर्ट और डी वी आई जो पोर्ट है उससे आप जो है आप जो है डुअल डिस्प्ले आप जो है इसमें कनेक्ट आप कर सकते हो। इसके साथ ही इसमें जो है आप देख पा रहे हो इसमें जो है एम डॉट टू का भी सपोर्ट है, यानी कि आप जो है एम डॉट टू भी आप इसमें आप लगा सकते हो, जिससे कि आपका जो है परफॉर्मेंस ना आपका जो है नेक्स्ट लेवल का आपको जो है फास्ट आपको इसमें देखने को मिलेगा। और इस Motherboard में आपका जो है हाई क्वालिटी का ऑडियो कैपेसिटर इसमें लगा हुआ है, ऑडियो नॉइज़ गार्ड भी लगा हुआ है। इस Motherboard के साथ अगर आप चाहो तो एलईडी स्ट्रिप लाइट भी कनेक्ट करके आप जो है Motherboard के थ्रू आप जो है एलईडी स्ट्रिप लाइट भी आप जला सकते हो। ओवरऑल देखा जाए एक बजट सेगमेंट के अंदर में एक ऐसा रफ एंड टफ आपको Motherboard चाहिए जो कि इन फ्यूचर आप इसमें अपग्रेड भी कर सकें और परफॉर्मेंस भी आपको जो है नो डाउट बहुत ही कमाल का मिले, तो बेशक आपको जो है GIGABYTE की तरफ से आने वाला बी फोर फिफ्टी वाला इसी मॉडल वाले Motherboard के साथ आपको जाना चाहिए। अब जान लेते हैं कि आपको जो है रैम आपको कौन सा लगाना है। तो हमने इस PC build में हमने जो है दो रैम लिए हैं, यानी कि eight G B plus eight G B, यानी कि टोटल सिक्सटीन जी बी का रैम हम लगाएंगे। और ये जो एट जी बी का एक रैम है इसकी प्राइस जो है दो हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास में है, यानी कि ये दो रैम लोगे तो आपको जो है चार हज़ार छः सौ सात सौ रुपये के बीच में आपको जो है दोनों रैम आपका आ जाएगा, यानी कि सोलह जी बी रैम आपका जो है इतने प्राइस में आपको आ जाएगा। अब बात करते हैं कि भाई हमने ये वाला रैम हमने क्यों लिया है, आपको क्यों लगाना चाहिए। देखो आपको अगर बजट कम है ना तो एट जी बी रैम के साथ भी आप जा सकते हो, लेकिन अगर आपको वीडियो एडिटिंग करना है और गेमिंग में अच्छा एफ पी एस चाहिए ना तो बेसिक आपको जो है सिक्सटीन जी बी रैम के साथ ही जाना चाहिए। अगर आपको जो आफ्टर इफेक्ट भी चलाना है तो और फोर के में भी आपको जो एक से दो लेयर में एडिटिंग करना है तो बेसिक आपको जो है सिक्सटीन जी बी रैम के साथ ही आपको जो है जाना चाहिए। कि ये वाला जो हमारा कॉन्फ़िगरेशन है ये आपको जो है डुअल चैनल में बहुत ही अच्छा काम करता है। ये जो मैंने Motherboard आपको मैं बताया, तो आपको जो है डुअल चैनल में यानी कि दो रैम के स्लॉट यानी कि दो रैम लगा के आप अगर आप जो है PC build करोगे ना तो उसमें परफॉर्मेंस आपको जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको जो है देखने को मिलेगा। अब जान लो कि क्यों आपको जो है XPG ADATA की तरफ से आने वाला ये वाला रैम आपको लेना चाहिए। देखो इस रैम में आपको जो है दस साल की आपको वारंटी मिल जाती है और प्राइस के अकॉर्डिंग ये परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा आपको निकाल के देता है। और ये जो है ना बहुत ही टॉप क्वालिटी का जो है चिप के साथ ये बना रहता है, यानी कि लॉन्ग रन में ये देखो ऐसे तो कंपनी दस साल की वारंटी दे रही है, लेकिन आपका ये दस साल से भी ऊपर जाएगा। तो बेशक आप जो है इस रैम के साथ जा सकते हो, आपका क्वालिटी के साथ परफॉर्मेंस के साथ कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। अब जान लेते हैं कि आपको जो है Storage आपको क्या लगाना है। तो Storage के लिए हमने इसमें जो है क्रूशियल की तरफ से आने वाला 500 GB का M dot two N V M E S S D का यूज़ किया है, क्योंकि इसमें आपको जो है 2400 मेगाबाइट पर सेकंड का स्पीड आपको देखने को मिलता है, यानी कि 2400 मेगाबाइट पर सेकंड। प्राइस की बात करोगे तो ये आपको 3300 रुपीज़ के आसपास में आपको ये मिल जाता है। और देखो ये वाला SSD लेने का M dot two N V M E लेने का फायदा ये है ना, देखो अगर आपको ना परफॉर्मेंस के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है तो बेशक आप जो है M dot two N V M E के साथ ही जाना चाहिए। और ये जो है बहुत ही लो पावर ये कंज्यूम करता है, क्योंकि ये Motherboard के साथ ही कनेक्ट हो जाता है, तो पावर एकदम ये ना के बराबर लेता है। इसके साथ ही M dot two N V M E में आपको जो है इंटीग्रेटेड पावर लॉस टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलेगा। काम करते करते अगर आपका जो है कंप्यूटर अचानक आपका बंद हो जाता है तो जो भी आपका डेटा है वो आपका लॉस नहीं होगा। इसके साथ ही इस M dot two N V M E को लेने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इसमें आपको जो है A E S two fifty six bit hardware based encrypted technology का इसमें यूज़ इसमें किया गया है, जिससे कि मान लो कोई भी डेटा अगर आप इसमें स्टोर करते हो तो वो आपका हैक आपका नहीं होगा, क्योंकि ये टोटली इनक्रिप्टेड होता है। बहुत बार आपने देखा होगा कि लोग जो है कंप्यूटर हैक कर लेते हैं, पासवर्ड हैक कर लेते हैं, तो भाई इसमें अगर स्टोर करोगे तो आपका जो है डेटा जो है बहुत ही सेफ रहेगा। और ये वाला जो आपका M dot two N V M E है जो कि फाइव हंड्रेड जी बी का है, जो क्रूशियल कंपनी की तरफ से आता है, इसमें आपको जो है पाँच साल की वारंटी आपको मिल जाती है। इसके साथ ही हमने जो है Storage के लिए हमने फाइव हंड्रेड जी बी का SSD लिया है, यानी कि टोटल हमारा जो है एक हज़ार जी बी का हमारा Storage हो गया है। फाइव हंड्रेड जी बी का हमने M dot two N V M E लगाया है और फाइव हंड्रेड जी बी का हमने जो है नॉर्मल SSD लिया है। यानी कि अगर आपको डेटा स्टोर करना है तो बेशक आप जो है SSD में डेटा स्टोर करोगे तो वो फ़ायदा है। नॉर्मल ट्रेडिशनल वाला जो हार्ड डिस्क ड्राइव आते हैं ना वो मत लो, वो दस से पंद्रह साल पच्चीस साल पुराना टेक्नोलॉजी है, उसमें इतना अच्छा जो है कन्फिग्रेशन के साथ लगाओगे ना तो वो आपका वैसा परफॉर्मेंस वो निकाल के देगा ही नहीं। तो अगर आपको जो है डेटा स्टोर करने के लिए चाहिए तो बेशक आप जो है SSD के साथ जा सकते हो। ये फाइव हंड्रेड जी बी का SSD सिर्फ आपको जो है दो हज़ार सात सौ रुपये के आसपास में आपको ये मिल जाएगा। और ये जो नॉर्मल जो हार्ड डिस्क ड्राइव आप देखते हो ना, उससे जो है तीन गुना ज़्यादा फास्ट आपको ये देखने को मिलता है और इसमें भी आपको जो है तीन साल की वारंटी मिलती है। अगर आप ये वाला SSD ना भी लगाना चाहो तो लगा सकते हो, कोई बात नहीं है, क्योंकि हमने इसमें M dot two N V M E जो फाइव हंड्रेड जी बी का लगाया है वो मोर देन इनफ है। लेकिन फिर भी अगर आपको जो मान लो अगर आपको वीडियो एडिटिंग करना है या फिर गेमिंग अगर आप करते हो तो बहुत सारे गेम आप स्टोर करते हो या वीडियो एडिटिंग के लिए भी हमको बहुत सारे डेटा स्टोर करना पड़ता है, तो बेशक उसके लिए आपको जो है ये फाइव हंड्रेड जी बी का आपका जो है SSD आप जो है लगा सकते हो। अब जान लो कि आपको पावर सप्लाई यूनिट आपको कौन से लेना है। तो हमने इस PC build के लिए जो हमने पावर सप्लाई यूनिट लिया है वो है GIGABYTE की तरफ से आने वाला आपका 450 वाट का पावर सप्लाई यूनिट, जो कि 80 प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड ये पावर सप्लाई यूनिट है, जो कि नॉर्मल पावर सप्लाई यूनिट से ये आपको ज़्यादा क्वालिटी ये आपको ऑफर ये करता है। देखो बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई इससे सस्ते वाला भी अच्छा मिल जाता है, वो आप ले सकते हो। तो मैं आपको बोलूँगा कि देखो अगर आप एक अच्छा क्वालिटी का PC build करना चाहते हो ना और आप क्वालिटी से कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हो, तो बेशक आपको जो है 80 प्लस वाले सर्टिफाइड वाले पावर सप्लाई यूनिट के साथ ही जाना चाहिए। और 80 प्लस सर्टिफाइड वाले पावर सप्लाई यूनिट में सबसे कम प्राइस में अच्छा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट आपका GIGABYTE की तरफ से आने वाला ये पावर सप्लाई यूनिट है। अब चलो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि भाई ये 80 प्लस जो है सर्टिफिकेशन का क्या मतलब होता है। देखो नॉर्मल अगर इसे सस्ते पावर सप्लाई यूनिट लोगे ना, 450 वाट का ही लोगे तो, लेकिन वो जो आउटपुट जो आपका करेगा वो आपका 330 या 340 वाट का ही आउटपुट वो प्रोवाइड करता है, यानी कि जो वोल्टेज जो है वो ऊपर नीचे उसका होते रहता है। लेकिन जिस पावर सप्लाई यूनिट में 80 प्लस सर्टिफाइड वाला पावर सप्लाई यूनिट रहेगा उसमें कम से कम आपको जो है 80% आपको जो है प्रोवाइड करेगा ही करेगा, यानी कि ये 450 वाट का ये पावर सप्लाई यूनिट है तो इसका 80% आपको जो है आउटपुट ये देगा ही देगा, उससे कम नहीं देगा। तो बहुत बार ऐसा होता है कि हम जो है ज़्यादा कंपोनेंट हम जो है अपने PC build में जब करते हैं तो हम ऐड कर लेते हैं और जो है सस्ते पावर सप्लाई यूज़ करने के चक्कर में हमारा या तो Motherboard ख़राब हो जाता है या फिर हमारा जो है कोई और कंपोनेंट हमारा ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए अगर आपको जो है ऐसे सस्ते के चक्कर में नहीं जाना है और एक क्वालिटी के साथ PC build करना है तो 80 प्लस वाले जो है पावर सप्लाई यूनिट के साथ ही आपको जाना चाहिए। और ये वाला पावर सप्लाई यूनिट हमने इसलिए लिया है क्योंकि इसमें जो है 120 mm का साइलेंट हाइड्रोलिक जो है बेरिंग वाला फ़ैन इसमें लगा हुआ है। बहुत सारे आप जो है पावर सप्लाई यूनिट देखोगे, मान लो एक साल जब हो जाता है ना तो चलते चलते घर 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 जैसा आवाज़ करना शुरू करता है, बहुत ही बेकार लगता है। जैसे हम अपना पीसी ऑन करते हैं तो आवाज़ जो है नॉइज़ ही ज़्यादा बढ़ जाता है। लेकिन इसमें जो है हाइड्रोलिक बेयरिंग वाला फ़ैन लगा हुआ है, जिससे कि जब आप चलाओगे ना तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि भाई ये चल भी रहा है, यानी इसका फ़ैन का जो नॉइज़ है ना वो एकदम ना के बराबर है। इसके साथ ही इस पावर सप्लाई यूनिट में आपका जितने भी केबल्स आपको मिलते हैं पूरे फ्लैट केबल आपको देखने को मिलता है, जिससे कि अगर आप जो है PC build करते हो तो कैबिनेट आपको जो है देखने में आपको ठीक लगता है, उतना आपको बेकार नहीं लगता है। प्लस इस पावर सप्लाई यूनिट में जितने भी प्रोटेक्शन है, जितने भी प्रोटेक्शन है, सारे के सारे प्रोटेक्शन आपको इसमें देखने को मिलेगा, चाहे वो ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन हो या फिर अंडर वोल्टेज प्रोटेक्शन हो या फिर सर्ज सर्किट प्रोटेक्शन हो, सारे के सारे प्रोटेक्शन आपको जो है इस Power Supply यूनिट में आपको मिल जाएंगे। और ये Power Supply यूनिट आपको जो है तीन साल की वारंटी के साथ आता है, जबकि इससे सस्ते वाले आपको एक या दो साल वाले वारंटी के साथ ही मिलते हैं। तो जो कि ये क्वालिटी वाला प्रोडक्ट है इसलिए तीन साल की वारंटी के साथ आता है। तो अगर आप जो है कोई भी क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हो तो GIGABYTE की तरफ से आने वाला ये वाला Power Supply यूनिट ले लो, एकदम बिंदास एकदम आपका ये काम करेगा। इस PC build में हमने जो है Backlit Keyboard और माउस का हमने यूज़ किया है। प्राइस की बात करोगे तो ये एक हज़ार एक सौ रुपये के आसपास में आपको मिल जाएगा, जो कि आपको जो है Ant Esports की तरफ से आने वाला ये आपका जो है कॉम्बो पैक है, यानी कि माउस और आपका कीबोर्ड दोनों ही मिलेगा। और क्वालिटी की बात करोगे ना तो बहुत ही बेहतरीन आपका क्वालिटी इसमें देखने को मिलेगा। और इसमें जो है तीन कलर में आपको जो है Backlit Keyboard इसमें देखने को मिलता है, जो कि आपका माउस में भी आपको जो है एलईडी लाइट इसमें आपका जलेगा। अब देखो इस कीबोर्ड में सबसे खास बात यह है कि यहाँ पे आपको जो रिस्ट को जो है आपको जो है होल्ड करने के लिए यहाँ पे ये चीज़ दिया हुआ है, जिससे कि आप जो इसके ऊपर रख के जो है आराम से आप जो है चैटिंग कर सकते हो, कोडिंग कर सकते हो, प्रोग्रामिंग करने कर सकते हो बहुत देर तक, यानी कोई भी काम है आप इजीली कर सकते हो, आपके हाथों में दर्द नहीं होगा। क्योंकि यहाँ पे देखो एक अलग सा यहाँ पे ये चीज़ यहाँ पे लगाया हुआ है, आप चाहो तो इसको खोल भी सकते हो, यहाँ पे लगा के भी आप ये काम कर सकते हो। और इसमें देखो आपको जो है ये बटन है ना, बटन बहुत ही सॉफ्ट है। और ये वाला जो कीबोर्ड जो आता है ना, ये आपका स्पिल रेसिस्टेंट डिज़ाइन वाला ये आपका कीबोर्ड है, यानी कि मान लो काम करते करते अगर आपका जो है चाय गिर जाता है या फिर कोई भी चीज़ पानी इसमें गिर जाता है तो आपका कीबोर्ड ख़राब नहीं होगा, पानी यहाँ से नि, निकल जाएगा और आपके कीबोर्ड में कोई भी प्रॉब्लम आपका नहीं आएगा। इसके साथ ही इसमें ये जो माउस मिलता है इसमें आपको जो है सेवन प्रोग्रामिंग मोड मिलता है, जो कि ये गेमिंग माउस है, यानी कि आपको गेमिंग करने में और नॉर्मल Video Editing करने में कोई भी आपको प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। अभी तक हमने आपको जितने भी प्रोडक्ट के बारे में बताया है सभी का अगर प्राइस अगर अभी टोटल करोगे तो थर्टी सेवन थाउजेंड आपका प्राइस अभी आएगा। और तीन हज़ार रुपये हमने एक्स्ट्रा रखा है RGB Cabinet के लिए। अगर आपको RGB Cabinet लेना है सभी का लिंक हमने नीचे में दिया गया है, थोड़े महंगे वाले का भी दिया गया है। अगर आप चाहो तो कोई भी अपना बजट के अकॉर्डिंग जो आपको फिट लगे, जो बेस्ट लगे, वो आप जो है ले सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप चाहते हो कि ये जो भी पार्ट्स के बारे में हमने आपको बताया है उसका हम प्रॉपर PC build करके आपको दिखाएं, यानी कि स्टेप बाय स्टेप क्या कौन सा कैसे लगता है, कैसे इसको लगाना चाहिए, तो नीचे कमेंट करो, हम जरूर इसके ऊपर वीडियो बनाएंगे। और ये जितने भी पार्ट्स हैं सभी का लिंक आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आप ऑनलाइन आप अमेजोन से खरीद सकते हो। अभी ऑफर चल रहा है, प्राइस बहुत कम है, PC build कर लो, आपके लिए बहुत ही फायदा है। ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चलिए मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ।